नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Maharashtra से बड़ी खबर है, अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम की बहन Haseena Parkar के घर ईडी की छापेमारी लगातार जारी है। Maharashtra में ईडी ने अलग-अलग ठिकानों पर शिकंजा कस लिया है और अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम के ठिकानों पर छापेमारी हो रही है। लेकिन Shivsena और खासतौर पर Shivsena के सांसद Sanjay Raut के पेट में दर्द हो रहा है। जिस तरीके से उनके बयान सामने आए हैं, उनकी बौखलाहट साफ तौर पर देखने को मिली है। लेकिन आपको बता दें, Maharashtra में ईडी ने अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि लगभग 10 ठिकाने हैं जिस पर लगातार छापेमारी जारी है और ये पूरा मामला अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम से जुड़ा हुआ है। दरअसल उनके खिलाफ जो है एफआईआर 15 दिन पहले दर्ज की गई थी और इसी पूरी कड़ी में फिलहाल केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी Maharashtra में अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। ये पूरा मामला अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम और उनसे जुड़ी संपत्तियों की खरीद फरोख्त का ये पूरा मामला है, जिसमें ईडी फिलहाल जांच कर रही है और Mumbai के अलग-अलग जगहों पर ये छापेमारी की गई है। और खबरों की माने तो इस दौरान ईडी के अधिकारी Dawood इब्राहिम की बहन जो है Haseena Parkar, जो फिलहाल नहीं है इस दुनिया में, उनकी मौत हो चुकी है, उनके घर पर भी ईडी के अधिकारी पहुंचे हैं, वहां भी छानबीन की गई है। तो कहीं ना कहीं इसे ईडी की बड़ी रेड ही कहा जाएगा कि इस तरीके से अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम जो कि एक माफिया है और किस तरीके से हलाला का ये पैसा है जिसके सिलसिले में ये पूरी छानबीन फिलहाल ईडी कर रही है। आपको ये बता दें कि एनआई के आधिकारिक सूत्रों के हवाले से ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आई है कि Mumbai में अलग-अलग ठिकानों पर ईडी लगातार छापेमारी कर रही है, जिसमें Dawood इब्राहिम की बहन Haseena Parkar का Mumbai स्थित आवास भी है, जहां ईडी के अधिकारी पहुंचे हैं और कार्रवाई जो है वो धन शोधन निवारण कानून यानी पीएमएलए के अंतर्गत जो है वो प्रवर्तन निदेशालय लगातार कर रहा है। तो Mumbai में ये फिलहाल बड़ी रेड कहीं ना कहीं हो रही है, बड़ी छापेमारी है। लेकिन सियासत एक बार फिर से Maharashtra में शुरू हो गई है, जहां एक तरफ Shivsena के सांसद Sanjay Raut की बौखलाहट सामने आई है। Sanjay Raut ने ये कहा है कि दरअसल अगर ईडी के पास कोई जानकारी है तो देश की सुरक्षा के लिए वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन गुजरात में देश का इतना बड़ा बैंक घोटाला हुआ, उसे किसने दबाने की कोशिश की? 2 साल से मामले की एफआईआर तक नहीं हुई, मुख्य आरोपी भी भाग कैसे गए, ये चिंता का विषय है। यानी Sanjay Raut का ये बयान अपने आप में बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से कहीं ना कहीं दाऊद और उनके जो गुर्गे हैं जो फिलहाल Maharashtra में रह रहे हैं, जो Maharashtra में लगातार अपना इस तरीके का ये हलाला का कारोबार चला रहे हैं, लगातार ये, अ, कहीं ना कहीं काला धन जो है वो जमा करने की कोशिश में लगे हुए हैं। अ, डी कंपनी जो है Dawood इब्राहिम की, उसमें लगातार छापेमारी जारी है। तो कहीं ना कहीं उन तमाम चीजों को बचाने की कोशिश जो है वो Shivsena कर रही है। ये Sanjay Raut का बयान साफ तौर पर बताने के लिए काफी है। और Sanjay Raut इस रेड से कितना घबराए हुए हैं, कितना डरे हुए हैं, ये साफ तौर पर बयां होता है जब Sanjay Raut ये कहते हैं कि दरअसल अब BJP के नेताओं की जेल जाने की बारी है और वो आज शाम चार बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे जिसमें वो कई बड़े खुलासे करेंगे। कई BJP नेताओं को लेकर बड़े खुलासे Sanjay Raut करने जा रहे हैं। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। लेकिन इस पूरे मामले पर लगातार BJP जो है वो Maharashtra में uddhav thackeray सरकार को घेर रही है कि आखिर अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम और उनके करीबियों के ठिकानों पर यह रेड हो रही है, तो आखिर तकलीफ Shivsena और uddhav thackeray की क्यों बढ़ रही है? Sanjay Raut आखिर इतने परेशान क्यों हैं? ये सवाल लगातार पूछा जा रहा है। हालांकि अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम और उनके गुर्गों के साथ Sanjay Raut या फिर Shivsena और uddhav thackeray सरकार के क्या रिश्ते हैं, क्या संपर्क रहे हैं, ये किसी से छिपे नहीं हैं। हाल ही में जब Maharashtra में पूरा ड्रग मामला गहराया तो उस दौरान ये सामने आया था कि NCP के जो नेता हैं और Maharashtra में अल्पसंख्यक मंत्री हैं Nawab Malik, उनके जो संबंध हैं वो दाऊद के गुर्गों के साथ हैं। और इतना ही नहीं, Nawab Malik ने बाकायदा दाऊद के गुर्गों से जमीन भी Maharashtra में खरीदी है और वो जमीन बेहद कम कीमत पर खरीदी गई है। दाऊद के वो गुर्गे जो Mumbai बम ब्लास्ट में आरोपी हैं और जेल में बंद हैं, उनसे दरअसल जमीन खरीदी गई। क्या वो डील जेल में हुई थी? ये तमाम सवाल खड़े हुए थे उस वक्त और कहीं ना कहीं यही वजह है कि लगातार BJP अब इस पूरे मामले को लेकर uddhav thackeray सरकार को घेर रही है। फिलहाल ईडी की जो रेड है वो अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood इब्राहिम और उनके गुर्गे साथ ही डी कंपनी के ठिकानों पर हो रही है। उनकी बहन Haseena Parkar जिनकी मौत हो चुकी है उनके ठिकानों पर हो रही है। लेकिन क्यों तकलीफ जो है वो uddhav thackeray सरकार की बढ़ रही है, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। हालांकि इस पूरे मामले पर जिस तरीके से Sanjay Raut ने BJP को घेरा है, केंद्र सरकार पर सवाल उठाए हैं, एक बार फिर से उनकी तरफ से ये कहा गया है कि केंद्र सरकार केंद्रीय जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है। लेकिन BJP नेता राम कदम ने टाइम्स now Navbharat से बातचीत की है और ये कहा है कि Sanjay Raut की प्रेस कॉन्फ्रेंस से इस पूरे मामले का कोई संबंध नहीं है, कोई भी रेड अचानक से नहीं होती है। दाऊद के साथी के यहाँ रेड होने पर पूरे देश को खुश होना चाहिए कि आखिर इतने बड़े माफिया, इतने बड़े अंडरवर्ल्ड डॉन के घर पर छापेमारी हो रही है, उनके ठिकानों पर छापेमारी हो रही है, उनकी कंपनी पर छापेमारी हो रही है, जिसमें संपत्ति की खरीद फरोख्त का ये पूरा मामला है, हलाला से जुड़ा पैसा है, जिसमें कहीं ना कहीं छानबीन जो है वो ईडी करना चाहती है। तो कहीं ना कहीं ये देश हित में एक बड़ी छापेमारी है, जहां कहीं ना कहीं देशवासियों को खुश होना चाहिए, वहीं Sanjay Raut का रोना ये बता रहा है कि Sanjay Raut की तकलीफ बढ़ रही है और यही वजह है कि लगातार दाऊद इब्राहिम और uddhav thackeray सरकार के क्या लिंक हैं, इस पर सवाल खड़ा होता रहा है और लगातार BJP अभी भी इस पूरे मामले को लेकर कहीं ना कहीं Maharashtra में Shivsena को घेर रही है। हालांकि इस पूरे मामले में छानबीन लगातार जारी है और Maharashtra से फिलहाल ये सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसको लेकर सियासत भी बेहद गरमाई हुई है। और खबर ये है कि Mumbai में डी कंपनी के कई ठिकानों पर ईडी का सर्च ऑपरेशन और नेताओं के भी आवास जो है वो खंगाले जा रहे हैं। प्रॉपर्टी और पैसों का ट्रांजैक्शन ये पिछले महीने मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े आ, मामला है, जिसमें गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम और उनके सहयोगी शामिल थे और ये एफआईआर दर्ज की गई थी और उसी के आधार पर अब ये छापेमारी लगातार Mumbai में अलग अलग जगहों पर 10 ठिकानों पर चल रही है। एनआईए ने 15 दिन पहले दाऊद इब्राहिम के खिलाफ ये एफआईआर दर्ज की थी, जिसके आधार पर ईडी ने कुछ इनपुट जुटाए थे और ये इनपुट हवाला, मनी लॉन्ड्रिंग, ड्रग और ट्रैफिकिंग से जुड़े थे। ये भी बड़ी खबर सामने आ रही है। तो पूरे मामले पर हालांकि अभी तक ईडी का ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आया है, लेकिन तस्वीरें ये साफ तौर पर बता रही हैं कि कहीं ना कहीं जो छापेमारी है वो अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम की बहन Haseena Parkar के ठिकानों पर जारी है। इसके अलावा डी कंपनी पर भी ये छापेमारी लगातार चल रही है और इस पूरी छापेमारी को लेकर फिलहाल Maharashtra में सियासत गरमाई हुई है। BJP नेता मोहित काम्बोज की ओर से ट्वीट किया गया है और लिखा गया है कि Sanjay Raut आज दाऊद इब्राहिम और कौन उनके दोस्त हैं जिनके पैसे के लेन देन देश के खिलाफ ड्रग रैकेट और आतंक में हुए हैं, ऐसे लोगों की जानकारी जरूर देना। Maharashtra के दुश्मन कौन हैं, Mumbai बम ब्लास्ट के हत्यारों से किसके संबंध हैं, अगर तुम्हारे में गैरत है तो आज ये जरूर बताना। चार बजे जो Sanjay Raut प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, कहीं ना कहीं उससे पहले ही बड़ी चुनौती मोहित काम्बोज की ओर से दे दी गई है, क्योंकि ये पूरा मामला बेहद गंभीर है और जिस तरीके से अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम Maharashtra से फरार होकर कहीं ना कहीं पाकिस्तान से Mumbai में अभी भी अपना कारोबार चला रहा है, जिस तरीके से अपने गुर्गों को अभी भी Maharashtra में उन्होंने बैठाया हुआ है और लगातार इस तरीके से हलाला, मनी लॉन्ड्रिंग और ड्रग ट्रैफिकिंग वो चला रहा है, उसको लेकर बेहद गंभीर अब केंद्रीय जांच एजेंसियां हो गई हैं। एक के बाद एक इनपुट जुटाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर इस पूरे मामले में किस तरीके से छानबीन की जाए और किस तरीके से गिरफ्तारी हो। हालांकि कई गुर्गे ऐसे हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे में Mumbai में जो बम ब्लास्ट हुआ उसमें Dawood Ibrahim का बड़ा हाथ रहा, उनके कई गुर्गों को गिरफ्तार भी किया गया, लेकिन उन गुर्गों की जो फोटो है वो uddhav thackeray सरकार के नेताओं के साथ सामने आई और यही वजह है कि ये पूरा मामला बेहद गंभीर है, जिसमें केंद्रीय जांच एजेंसी लगातार छानबीन कर रही है। लेकिन Sanjay Raut की ये बौखलाहट ये साफ तौर पर बता रही है कि किस तरीके से अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim और गुर्गों के साथ uddhav thackeray सरकार के संबंध हैं। ये कहीं ना कहीं Sanjay Raut की बौखलाहट और उनके बयानों से साफ तौर पर जाहिर होता है और यही वजह है कि BJP लगातार सवाल पूछ रही है कि आखिर Mumbai बम ब्लास्ट के हत्यारों से किसके संबंध हैं और Maharashtra का दुश्मन कौन है। इसका जवाब Sanjay Raut दें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये बेहद जरूरी हो गया है कि आखिर देश हित में ये कार्रवाई हुई है, राष्ट्र हित में ये कार्रवाई हुई है, देश की सुरक्षा के लिए ये कार्रवाई बहुत जरूरी है। लेकिन इस तरीके से अगर Shivsena बौखलाई हुई है तो आखिर उसके अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim और उनके गुर्गों के साथ क्या लिंक है, इसका खुलासा भी Shivsena और uddhav thackeray करें। इस सवाल का जवाब लगातार उनसे मांगा जा रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।